Hello everyone, welcome back to English Obsession So, आज हम सीखने वाले हैं, किचन में जितनी भी चीज़े होती है, उनकी English क्या होती है So, let's start ये है ओखली, जिसमें हम कूटते हैं, उसे हम कहते हैं mortar और जिससे हम कूटते हैं मूसल, उसे हम English में पैसल कहेंगे सिलबटे की English है, grindstone और जिससे हम चीलते हैं चीज़ों को, उसे हम peeler कहेंगे बोतलो को खोलने वाला है ये, जिससे हम opener कहेंगे ये है कटोरा, जिससे हम English में ball कहते हैं और ये है चलनी, जिससे हम pasta वगेरा चलते हैं, उसे colander कहते हैं ये है तवा, इसे हम English में griddle बोलते हैं और जिससे हम चीजों को पकड़ते हैं संशी उसे हम इंगलिश में पिंसर्स कहते हैं ये चिम्टा जिससे हम पापड वगेरा तलते हैं उसे हम टॉंक्स बोलते हैं बेसिन की इंगलिश है सिंग ये है भगोना जिससे हम इंगलिश में पॉट कहते हैं जिससे हम नीम्बू को निचोडते हैं उसे कहते हैं लेमन स्क्वीजर ये है कप और प्याला जिसे हम इंगलीश में भी कप ही कहते है ये है तश्त्री जिसमें हम चाई ठंडी करते हैं उसे हम इंगलीश में सौसर बोलते है ये है ढक्कन जिसे हम इंग्लिश में लीड बोलते है ये है जंजरा जिससे हम चीजों को तलते हैं उसे हम इंग्लिश में बोलेंगे फ्राइंग स्पून ये है आलू को मसलने वाला जिसकी इंग्लिश है पोटेटो मैशर ये है फेटनी जिससे हम अंडे को फेटते हैं उसकी इंगलिश है विस्क और कडाई की इंगलिश है वॉक ये है पल्टा जिससे हम चीजों को पलटते हैं उसे हम स्पैचुला कहेंगे और ये है चाय की छलनी इसकी इंगलिश है स्ट्रेनर यह है तंदूर के दस्ताने जिसकी इंग्लिश है oven clothes चाइदानी की इंग्लिश है tea kettle और यह है थाली जिसमें हम खाना खाते हैं उसकी इंग्लिश है plate यह है बड़ी परात जिसे हम इंग्लिश में platter बोलते हैं यह है चाकू जिसे हम इंग्लिश में बोलते है knife अगर आपको ये वीडियो पसंदा रहा है तो लाइक करिए और अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके आगे जो बेल आइकोन दिख रहा है उस पर प्रेस करिए ताके मेरे नए-nए वीडियो आप तक सबसे पहले पहुचे ये है कल्चुल जिससे हम चीजों को सर्व करते हैं उसे हम इंगलिश में लाइडल कहते हैं ये है चममच और इसकी इंगलिश है स्पून ये काटा है जिससे हम मैगी वगेरा खाते है उसकी इंगलिश है फॉर्क ये है अद्रे कलसुन मसलने वाला जिससे हम इंगलिश में बोलते हैं जिंजर गार्लिक प्रेस क्रशर ये है डलिया जिसमें हम प्लेट्स को रखते हैं उसे हम इंग्लिश में डिश्रैक बोलते हैं ये है डॉल्ची इसे हम इंग्लिश में मिल्क कैन बोलते हैं कूडेदान की इंग्लिश है डस्ट पिन बेलन जिससे हम रोटिया बेलते हैं उसकी इंगलिश है रोलिंग पिन चकला जिसके उपर हम रोटिया बेलते हैं उसे हम इंगलिश में पैस्टिर बोल्ड बोलते हैं छलनी की इंगलिश है सीव यह है सरवता जिसे हम इंगलिश में नट क्रेकर बोलते हैं ये हैं मिश्रन यंत्र, जिसे हम इंग्लिश में मिकसर बोलते हैं, चूरा और काटा, इन सभी को मिला के हम कटलेरी बोलते हैं, इससे हम अंडे को कट करते हैं, उसे इंग्लिश में एग स्लाइसर बोलते हैं, और ये हैं चूला, जिसे हम इंग्लिश में स्टॉब बोलते हैं, यह है कल्ची, जिससे हम पूडिया वगरे तलते है इसकी इंगलीश है skimmer जूना की इंगलीश है still wool जिससे हम चीजों को कद्दू कस करते है उसकी इंगलीश है gratter यह है pela, इसे हम इंगलीश में glass बोलते है और यह है लोटा, इसकी इंगलीश है round water pot अब आप लोग मुझे कॉमेंट्स में ये बताओ कि चकला और ओठली की इंगलिश क्या होती है आपको ये वीडियो ज़रा सी भी हल्पुल लगे तो इस वीडियो को लाइक करिएगा और अब तक आपने इस चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सबस्क्राइब करके आगे जो बेल आइकॉन दिख रहा है उस पर क्लिक कर दीजिए ताके मेरे नए नए वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच जाएए चलिए तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी इंट्रेस्टिंग टॉपिक के साथ तब तक के लिए बाई बाई